Yeah, so hello everyone, Hitesh here and today we're gonna talk about the web series called Squid Game The Challenge और आज हम इसके सीजन वन एंड एपिसोड सेवन्थ के बारे में बात करने जा रहे हैं एंड आई होप कि आपने इसके पहले एक्सप्लेन करे हुए सारे एपिसोड्स देख लिए होंगे और अगर नहीं भी देखे होंगे तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उन सभी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा जहां से जाकर आप उन बेहतरीन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। So now without wasting any time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हम देख पाते हैं कि लास्ट टाइम एलिमिनेशन के चलते सारे टास्क मास्टर अब इनके सामने आ चुके थे और इस बार इनसे कहा जाता है कि आप लोग आपसी सहमति के साथ में किसी भी एक लीडर को चूज कर लीजिए, जिसके बाद ये सभी लोग नंबर 182 को अपना लीडर चूज करते हैं। ये वही बंदा था जो कि ऑलरेडी पुलिस फोर्स में था, कई बार काफी सारे केस को सॉल्व कर चुका था और वॉरशिप वाले खेल में उसने अपनी टीम को जीत भी दिलाई थी। इसी के चलते सभी लोग 182 को वोट करके उसे अपना लीडर चूज कर लेते हैं, जिसके बाद शुरुआत होती है एलिमिनेशन राउंड की और इसके अंदर सिर्फ 18 लोग ही आगे जाने वाले थे। तो सभी से ये कह दिया गया था कि जिस पर्सन को आप चूज करोगे फिर वो पर्सन सिर्फ एक यानी कि अपने बेस्ट फ्रेंड को चूज कर सकता है। जब फिर वो आएगा तो फिर खाली वो एक अपने बेस्ट फ्रेंड को चूज कर सकता है। और जैसे ही 18 लोग कंप्लीट हो जाएंगे एलिमिनेशन राउंड के चलते बाकी बचे हुए लोगों को इस खेल से निकाल दिया जाएगा। तो यहाँ पर भी ठीक ऐसा ही होता है। पहले नंबर पर जो 182 था उसने जिसे चूज किया था फिर वो अपने दोस्त को, फिर जो आया उसने अपने दोस्त को, ऐसा करते करते सभी लोग अपने बेस्ट फ्रेंड्स को बुलाते गए। और इसमें सबसे अच्छी बात ये थी कि टोटल 9 की 9 लड़कियां जिन्होंने लास्ट एपिसोड में एक दूसरे से वादा किया था कि हमें गर्ल पावर को मजबूत करना है और इस खेल में लड़की ही जीतेगी, कोई भी लड़का नहीं जीतना चाहिए। तो वादे के मुताबिक इस वाले एपिसोड में और इस वाले टास्क में ये सभी एक दूसरे का हाथ थाम लेती है और टोटल 9 की 9 लड़कियां इस वाले खेल में आ जाती हैं, यानी कि एलिमिनेशन राउंड में सिर्फ और सिर्फ लड़के ही बाहर होते हैं। हालांकि कुछ को इस बातों से दुख पहुंचता है, मगर जो लोग आगे अगले पड़ाव में जाने वाले थे वो अपनी किस्मत और अपने खेल को लेकर के बहुत खुश थे। जिसके बाद में एक पर्सन का इंटरव्यू दिखाया जाता है जिसका नाम होता है माइकी और नंबर होता है 254। उसका बताना था कि खेल में सिर्फ वही आगे जाएगा जो दिल और दिमाग दोनों से मजबूत हो। अगर किसी का दिल मजबूत है लेकिन दिमाग कमजोर तो वो हार जाएगा, और कोई इंसान अगर दिमाग से शातिर है लेकिन अगर दिल का काला निकल जाए तो भी वो खेल में आगे जाकर जीत नहीं पाएगा, क्योंकि कई बार सामने वाली चीजें बिल्कुल साफ सुथरी नजर आती है लेकिन वो किसी सामने वाले का डाला गया चारा भी तो हो सकता है। इसलिए अगर इस खेल को जीतना है तो मुझे अपने दिल और दिमाग दोनों पर अच्छे तरीके से काबू रखना होगा। और उसके बाद सारे के सारे टास्क मास्टर या फिर गेम मैनेजर पहुंच जाते हैं इन सभी बाकी बचे हुए कंटेस्टेंट को लेने के लिए। फिर वहीं इनकी पुरानी कलरफुल बिल्डिंग दिखाई जाती है जहां की सीढ़ियों से ऊपर नीचे चढ़ते हुए पहुंच जाते हैं एक बिल्कुल ही व्हाइट कलर के रूम में, जहां पर एक बड़े से कांच के बॉक्स पर काले रंग का कपड़ा ढका हुआ था। फिर सभी कंटेस्टेंट को एक लाइन में लगा दिया जाता है और इस खेल के नियम बताए जाते हैं। तो बेसिकली इस कांच के बॉक्स में ऑलरेडी काफी सारी बॉल्स पड़ी होती है जिन पर अलग अलग नंबर लिखा होता है। और अब इन्हें करना ये था कि लाइन वाइज कोई भी आगे आ सकता है और एक बॉल जो कि नीचे काले कपड़े से ढकी हुई है उसे निकालेगा और फिर जो नंबर आएगा वो सामने वाले किसी को देगा। यानी कि इस खेल में दोस्ती भी हो जाएगी तो फिर बहुत खतरनाक दुश्मनी भी हो जाएगी, क्योंकि मान लो अगर अगला कोई खेल ऐसा है जिसके अंदर पहले, दूसरे, तीसरे या चौथे नंबर पर जो जाएगा वो हार जाए, तो हर कोई यही चाहेगा कि वो सबसे बड़ा नंबर या फिर आगे आने वाले नंबर खुद के लिए बचा कर रखे और जो उसके दुश्मन है या फिर जिसे वो हरवा देना चाहता है उसे छोटे नंबर दे दे। तो धीरे धीरे करके ऐसा ही होता जाता है। इन्हीं में से एक लड़की होती है 393 जो कि अपने डॉल को या फिर कहें कि गुड्डे को पुल करती है उस कांच के बॉक्स में से और तभी बॉल में से नंबर निकल कर आता है एक नंबर। अब हर कोई इस नंबर को देखकर ही चौंक गया था, हर किसी के पैरों तले जमीन खिसक चुकी थी क्योंकि कोई भी नंबर वन नहीं चाहता था, क्योंकि अगर ऐसा कोई खतरे वाला खेल हुआ जिसमें पहले नंबर पर जाते ही लोग मर जाएं तो कोई भी नंबर वन को चूज नहीं करता। लेकिन कंपेटिटर 393 को वो तो किसी को देना ही था, तो यहाँ पर वो एक नंबर चूज करती है अपने बनाए गए लीडर 182 को, क्योंकि हर बार वो हर जगह सबसे आगे ही कूदता रहता था और कहता रहता था कि अगर तुम्हें मुझ पर विश्वास है तो मुझे ही लीडर चूज करना। तो इस बार उसकी होशियारी कहीं ना कहीं उसकी कमजोरी भी बन गई, जहां पर उसे इस खेल में एक नंबर मिल गया। और फिर इसी तरीके से बाकी अलग अलग कंपेटिटर्स की भी बारी आती गई, जो कि उस कांच के बॉक्स में से एक हुक को लटकाकर गुड्डे को बाहर निकालते, फिर गुड्डे में से जो भी नंबर आता वो नंबर अगले वाले कंपेटिटर को दे देते। जिसके बाद आता है one of my favourite game of this Squid Game the challenge का, जहां एक बड़ा सा ब्रिज इनके सामने आता है जो कि बिल्कुल काले कमरे में चमकते हुए लट्टुओं जैसा था। सेम टू सेम ऐसा ही एक ब्रिज ओरिजिनल वाले Squidgame में भी दिखाया गया था, जिसके बाद इन सभी 18 कंपेटिटर्स को खेल के नियम बताए जाते हैं, जिसके अंदर ये होता है कि आप सभी के सामने ये कांच का पुल है, दो तरफ कांच रखे गए हैं, एक तरफ वाला नकली है और एक तरफ वाला असली है। अभी आपको आपकी किस्मत से डिसाइड करना है कि आप किस पर कूदना चाहते हैं। अगर आप असली वाले कांच पर कूदेंगे जो कि टफन ग्लास है, आपका वेट झेल सकता है, तो आप जीत की कगार के करीब पहुंच जाएंगे। लेकिन अगर आप नकली वाले पर कूदे तो वह कांच टूट जाएगा और आप इस खेल से एलिमिनेट हो जाएंगे। इन नियमों को सुन लेने के बाद में खेल के सभी खिलाड़ी ये डिसाइड करते हैं कि हर कोई सिर्फ एक बार अपनी किस्मत को आजमाएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जीत सकें, क्योंकि अगर सिर्फ एक ही जना बार बार आगे जाता जाएगा तो खेल बहुत ही देरी से खत्म होगा और बचे हुए खिलाड़ी एलिमिनेट भी हो जाएंगे। इसलिए सभी कंपेटिटर्स में बराबर का रिस्क बांटने के लिए हर किसी को एक एक बार तो आगे जाना ही होगा। और फिर इस गेम की स्ट्रेटेजी डिसाइड हो जाने के बाद में हर कोई आगे बढ़ने लगता है और ये सोचता है कि क्या राइट वाला नकली है या फिर असली, या फिर लेफ्ट वाला असली है या नकली। और इसी गुत्थम गुत्थी में आगे के कुछ जो नंबर्स जिनके ऊपर रिस्क ज्यादा थी वो लोग हारते जाते हैं। फिर बारी आती है नंबर तीन की, जो कि अपनी मॉम के साथ में इस खेल में आया था, मगर नंबर चार को बचाने के चक्कर में वो भी मारा जाता है। जिसके बाद फिफ्थ नंबर पर मनीष नाम का एक इंडियन आगे आता है, जो कि कहता है कि इस खेल को चाहे भले मैं जीतूं या ना जीतूं, मगर मैंने हम सभी को इस खेल का विजेता मान लिया है। मनीष अपनी ईमानदारी के साथ आगे बढ़ता जाता है और अपनी एक बार किस्मत को आजमा लेने के बाद में अब बारी थी नंबर पांच की, लेकिन यहाँ पर वो सभी को धोखा दे देती है और आगे बढ़ती ही नहीं और सभी से ये कहती है कि जिसको जल्दी है वो आगे जा सकता है, मैं तो आगे यहाँ से नहीं बढ़ने वाली। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ ये शानदार एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। आई होप गाइस कि ये वीडियो या एक्सप्लेनेशन आप लोगों को पसंद आई हो, और अगर आई है तो इसे लाइक, comment, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करते जाइएगा। और हाँ, हमारा एक चैनल Bollywood Movie Explainer एक लाख सब्सक्राइबर्स के बहुत करीब है, तो जाते जाते उसे भी सब्सक्राइब जरूर करते जाइएगा ताकि हम हमारे टारगेट को जल्दी ही हिट कर सकें। अगला एपिसोड अगले ही दिन अपलोड करने की कोशिश करेंगे, सो तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।